Hello and welcome to another tutorial at Waterfish इस tutorial में हम आपको पानी में नमुक का लेवल चेक और मेंटेन करना सकाएंगे ताके आप स्वार्टर और ब्रैकिश वार्टर उक्रेडिम्स मेंटेन कर सकें स्वार्टर उप्रैकिश वार्टर उप्रैकिश वार्टर टैंक्स में नमक का एक बहुत इंपौर्टर रोल है क्योंकि समंदर के पानी में नमक होता है इसकी वैसे जब मरीन टैंक्स या सॉल्टर टैंक्स रखते हैं या इवन ब्रैकिश वार्टर टैंक्स रखते हैं तो उसमें आपको नमक का लेवल मेंटेन करना पड़ता है ताके आपकी जो फिश है या जो भी लाइप स्टॉक है उसकी हेल्फ आप मेंटेन कर सकें समंदर के लावा कुछ फ्रेश वाटर फिश को भी ब्रैकिश वाटर यानि नीम नमकीन पानी की ज़रूत होती है जैसे अमानो श्रेंप और ग्रीन स्पॉर्टेट पफर फिश जो के भी रीसिंदी हमने अपनी ग्यालरी में आड़ की है समंदर की कंडिशन को इमिटेट के लिए आपकी टैंक में 35 ग्राम्स पर लिटर या 35 पार्ट पर थाजंड नमक होना से जो इसकी रीडिंग रिफ्रेक्टो मीटर पे 1.026 आती है इसी तरह ब्राकिश वाटर के नीम सॉल्टेट वाटर की रिफ्रेक्टो मीटर पे सिलिनिटी 1.005 से लेके 1.018 तक होती है जो कि लेमेंट टैंज में हर 20 लिटर पानी के लिए 1 टेबल स्कून अफ सॉल्ट फ्रास्लेट होती है रिफ्रेक्टो मीटर एक ऐसी डिवाइस है जो आपको पानी में सॉल्ट लेवल या सिलिनिटी या स्पिस्विक ग्राविटी को मेजर करने में मदद देती है हम इस डिमॉंस्टेशन के लिए अपने ब्रैकिश वाटर यानी ग्रीन पफर फिश टैंक को ले रहते हैं यह 35 गैलन के टैंक है यानी 133 लिटर तो अगर कैल्कुलेशन के साथ देखा जाए तो इसमें 7 टेबल स्पून अफ सॉल्ट आएगा अब पानी को प्रैकिश करने के लिए नमक आपने उसमें डिरेक्ट लिए डालना है आप एक अलग कंटेनर लें जिसमें आप तोड़ा सा पानी डालें और उसके अंदर साथ टेबल स्पून्स नमक के डालके अच्छी तरह मिलाएं ताकि वो भूल जाए उसके बाद वो पानी आप अपने टैंक में आइस्ता आइस्ता डालना है कुछ दिर पानी को सर्कुलेट होने दे और उसके बाद रिफ्रेक्टो मीटर से उसकी रीडिंग लें रिडिंग लेने के लिए रिफ्रेक्टो मीटर के साथ दिया गया ड्रॉपर लें और टैंक में से कुछ पानी ड्रॉपर के ज़री उठा लिए फिर रिफ्रेक्टोमीटर को खोल के उसकी स्क्रीन की उपर एक ड्रॉप पानी के डाल दाए और रिफ्रेक्टोमीटर की स्क्रीन को बंद कर दाए अब रेफ्रेक्रमेटर की आई-पी इसको अपने आंक से लगाएं और स्क्रीन का जो एंड है वो किसी ब्राइट लाइट की तरफ मोड़ गाएं आपको ये स्क्रीन नज़र आना शुरू हो जाएगी और इसके उपर आप अपनी रीडिंग देख सकते हैं ब्रैकिश वोटर के लिए याद रखें कि आपकी रीडिंग 1.005 से 1.018 की बीच में चाहिए है अगर रीडिंग इससे नीचे है तो आप सौल्ट थोड़ा सा और अड़ करें अगर रीडिंग इससे उपर है तो आप थोड़ा सा और पानी इसमें अड़ कर देए यह तो आप ब्रैकिश वोटर के सेटर अगर आपने सौल्ट फोड़ा रेकोईरिंग बनाना है तो उसके लिए आपको काफी सारा नमग डालना पड़ता है क्योंकि उसके लिए आपको रीडिंग 1.026 की चाहिए होती है यह उसकी मिनिमम रीडिंग है सौल्ट आपको किसी फैट स्टोर समल सकती है और उसके पर उसकी डोजेज भी लिखे होती है कि एक गैलन में कितना सौल्ट डालना होता है वैसे जैसे मैं आपको बता चुका हूँ 35 ग्राम एक लिटर में होना चाहिए या 35 पार्ट पर 1000 जो होता है वो होना चाहिए लेकिन अगर आपके पास किसी स्टोर का नमक निया तो हम आम नमक भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन वो आयोडीन मिला नमक ना हो सादा नमक जो खुला नमक आपको मारकेट समलता है वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं तो यह था आज का शॉट टूटूरियल अगर आपको यह पसंद आया तो वीडियो लाइक करें चैनल को सब्स्राइब करें और बेल एकन दबाना मत भूलिएगा ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंच सकते अगर आप Golden 7o Secret के बारे में जाना चाथे हैं तो यहां क्लिक करें अगर आप और टूटूरियल्स देखना चाते हैं तो यहां क्लिक करें यहां आप देख सकते Aeroana Fish की डॉकुमेंटरि और अगर आप Science Documents देखना चाते हैं तो इस चैनल के सब्सक्राइब करें आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और बाबाए